राहुल गांधी ने एक बार फिर से दिखाई अपनी खेल प्रतिभा, जूडो खेलते हुए तस्वीरें हुई वाइरल कॉंग्रेस ने तार राहुल गांधी ने एक बार फिर अपनी खेल प्रतिभा का प्रदर्शन किया है इस बार उन्होंने जूडो के मैदान में अपने कोशल का परिचे दिया यह घटना हाली में दिल्ली में हुई जब राहूल गांधी ने एक जूडो प्रसिक्षड केंद्र का दौरा किया इस दौरान उन्होंने ना केवल जूडो खिलाडियों से मुलाकात की बलकि खुद भी मैट पर उतर कर इस खेल की बारीकियों को समझा और अभ्यास किया राहूल गांधी की जूडो खेलने की ये तस्वीरें और वीडियो शोशल मीडिया पर काफी तेजी से वाइरल हो रही है वीडियो में वह जूडो की विभिन तकनीकों का अभ्यास करते हुए दिखाई दे रहे हैं उन्होंने खिलाडियों के साथ दोस्ताना मुकाबला भी किया राहुल गांधी का यह कदम युवाओं में खेल के प्रतीज जागरुकता और रुची बढ़ाने के उद्देश से देखा जा रहा है मानसिक मजबूती के लिए जरूरी है खेल कूद इस मौके पर राहुल गांधी ने कहा कि खेल ना केवल शारीरिक स्वास्त के लिए महतोपूर्ण है बलकि अहमानसिक मजबूती और अनुसाशन भी सिखाते हैं उन्होंने खिलाडियों को प्रोचसाहित करते हुए कहा कि खेल के छेतर में भारत के पास अपार संभावनाएं हैं और देश के युवाओं को इसे जरूर अपनाना चाहिए राहुल गांधी की खेलों में रुची कोई नई बात नहीं है इससे पहले भी उन्हें कई बार फुटबॉल, साइकलिंग और तैराकी जैसी गतिविधियों में भाग लेते हुए देखा गया है कॉंग्रेस के नेता के रूप में उनका यह खेल प्रेम उनके समर्थकों के बीच उन्हें और भी जादा लोकप्रिय बनाता है उनके इस नए अवतार की सराहना विभिन, राजनीतिक और सामाजिक छेत्रों से की जा रही है राहुल गांधी के खेल से मिलेगी खेल कूट की प्रेना विशेशग्यों का मानना है कि राहुल गांधी का जूडों खेलना ना केवल उनके व्यक्तिगत ब्रांड को मजबूती देगा बलकि युवाओं के बीच खेलों के प्रती बढ़ती रुची को भी बल देगा या घटना उनके भारत जूडों यात्रा के बाद खेलों के माध्यम से देश को जोडने की एक नई पहल के रूप में देखी जा रही है कुल मिलाकर राहुल गांधी का जूडों में सक्रिय रूप से भाग लेना और खिलाडियों को प्रेरित करना देश में खेलों के प्रती एक सकरात्मक संदेश मेलाने का प्रयास है